नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel health tips in Hindi में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी ब्लैडर कैंसर से जुड़े कुछ ऐसे फैक्ट्स के बारे में जिन्हें हर स्त्री पुरुष को जानना चाहिए। दोस्तों, कैंसर जैसी बीमारी का नाम सुनकर किसी का भी सिहर जाना लाजमी है। जहां तक कि इसके विभिन्न स्वरूपों की बात हो, जैसे कि breast cancer, brain tumour, blood cancer, lung cancer और गले का कैंसर इत्यादि तो आम हो चुके हैं, लेकिन अभी भी इस खतरनाक बीमारी के जाल में ऐसे बहुत से बॉडी पार्ट हैं जिनकी पूर्ण जानकारी हमें है ही नहीं। आज दुनिया भर में इस जानलेवा बीमारी से हर उम्र के हजारों लोग गिरफ्त में आ रहे हैं। कैंसर का सबसे बड़ा नकारात्मक पहलू यह है कि सही ट्रीटमेंट के बाद भले ही एक बार कैंसर होने पर आप पूर्ण रूप से ठीक हो जाएं, लेकिन यह फिर से होगा या नहीं इसकी कोई गारंटी है ही नहीं। अब हालात यह हो चुके हैं कि कैंसर शरीर के किसी भी हिस्से को अपनी जकड़ में आसानी से ले सकता है। इन दिनों यह शरीर के उन भागों में फैल रहा है जहां कभी बहुत कम इसके चांस हुआ करते थे, जैसे कि यूरिनरी ब्लैडर यानी कि मूत्राशय, कान और यहाँ तक कि यौन अंगों तक भी। पुरुषों और महिलाओं में यूरिनरी ब्लैडर एक तरह का मांसपेशियों का कोष है जो कि दोनों के शरीर में यूरिनरी फंक्शन का क्रियान्वयन करता है। महिलाओं और पुरुषों के अलग-अलग शारीरिक ढांचे के चलते ब्लैडर कैंसर के कारक भी दोनों में अलग-अलग होते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के जरिए जानते हैं कि आखिर ब्लैडर कैंसर क्या है, इसके संकेत क्या हैं और इससे जुड़े फैक्ट्स क्या है। नंबर एक, सूक्ष्म संकेत। जिस तरह ब्रेन ट्यूमर, जिसका मुख्य संकेत है सर में बार-बार दर्द होना, ठीक इसी के उलट ब्लैडर कैंसर के संकेत बहुत सूक्ष्म होते हैं। अधिकतर तो इन संकेतों को यूरिनरी इन्फेक्शन के तौर पर भी देखा जाता है, इसलिए वक्त रहते इस कैंसर का पता लगना बहुत जरूरी है। नंबर दो, मुख्य संकेत। महिलाओं में ब्लैडर कैंसर के मुख्य संकेत है यूरिनरी इन्फेक्शन होना, योनि में जलन होना, डार्क यूरिन आना, यूरिन में खून आना और बार-बार यूरिनरी इन्फेक्शन होना। नंबर तीन, महिलाओं में मृत्यु दर ज़्यादा होती है। अगर आंकड़ों को देखा जाए तो महिलाओं के मुकाबले पुरुषों में ब्लैडर कैंसर के चांस ज़्यादा होते हैं, लेकिन जब महिलाएं इस कैंसर का शिकार होती हैं तो इनकी मृत्यु दर ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि महिलाओं के केस में इसकी जांच लेट होती है और इसी वजह से अधिकांश केसेज में वक्त रहते इसका ट्रीटमेंट नहीं हो पाता। नंबर चार, धूम्रपान खतरनाक है। हालांकि ब्लैडर कैंसर से पीड़ित लोगों में इसके बहुत से अलग-अलग कारण हो सकते हैं, लेकिन महिलाओं में स्मोकिंग के चलते ही इस कैंसर का सबसे बड़ा रिस्क बना रहता है, क्योंकि सिगरेट में मौजूद टॉक्सिन इस कैंसर के टिश्यूज को बढ़ा देते हैं।
नंबर पाँच, यूआईटी को इग्नोर ना करें। बार बार यूरिनरी इन्फेक्शन होने के केस में ब्लैडर कैंसर का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। साथ ही साथ महिलाओं में यूरिनरी इन्फेक्शन और ब्लैडर कैंसर के संकेत भी लगभग एक समान ही होते हैं। ऐसे में अगर आपको बार बार यूरिनरी इन्फेक्शन हो रहा है तो आपको एक बार अच्छे से चेकअप जरूर करवाना चाहिए। नंबर छः, अनुवांशिकता। अगर आपके परिवार में आपकी दादी माँ, माँ या फिर कोई और महिला को ब्लैडर कैंसर हो चुका है तो संभावित है कि आप भी इस बीमारी के शिकार हो जाएं, क्योंकि यह एक अनुवांशिक बीमारी है। नंबर सात, इलाज। ब्लैडर कैंसर होने पर इसका इलाज इस बात पर निर्भर करता है कि यह कितना फैल चुका है। रेडिएशन थेरेपी, कीमोथेरेपी और सर्जरी के जरिए इसके ट्यूमर को हटाया जा सकता है। नंबर आठ, इनफर्टिलिटी का खतरा। जिन महिलाओं को ब्लैडर कैंसर होता है और उसका सही ट्रीटमेंट होने के बाद भी वह इनफर्टिलिटी के हाई रिस्क पर रहती है। ऐसा इसलिए क्योंकि ब्लैडर कैंसर के इलाज के दौरान फर्टिलिटी हार्मोन्स और अंडे भी नकारात्मक रूप से प्रभावित होते हैं। नंबर नौ, अनियमित डिस्चार्ज। आमतौर पर महिलाओं में वाइट डिस्चार्ज की समस्या देखी जाती है, जो कि यीस्ट इन्फेक्शन का संकेत माना जाता है, जबकि अनियमित तौर पर डिस्चार्ज की समस्या कम देखने को मिलती है। लेकिन ब्लैडर कैंसर के केस में यह एक तरीके से बीमारी का सूचक होता है, इसलिए समय रहते ही चेकअप करवाएं। तो दोस्तों, ये थी ब्लैडर कैंसर से जुड़ी कुछ खास जानकारी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सकें, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।